देर रात का वक्त, मुंबई के बोरीवली का इलाका। पुलिस रोज की तरह गश्त पर निकलती है, लेकिन अचानक कहीं से बच्चे की रोने की आवाज सुनाई देती है। पुलिस यहाँ वहाँ ढूँढने लगती है कि आखिर बच्चा कहाँ रो रहा है। फिर पुलिस की तलाश खत्म होती है कचरे के डिब्बे के पास, जहाँ सफेद रंग के तौलिए में लिपटी एक नन्ही परी मिली। मानो वो चिल्ला चिल्ला कर सबसे कह रही हो कि कोई तो मुझे बचा लो, कोई तो मुझे यहाँ से ले चलो। 20 नवंबर की रात एमएचबी पुलिस को आकाशवाणी गोराई डेपो के पास चार दिन की नवजात बच्ची फुटपाथ पर लावारिस हालत में मिली। बोरीवली में दो महीने के भीतर ये दूसरी घटना है। बोरीवली थाने में तैनात एक पुलिस कांस्टेबल ने रात में पेट्रोलिंग के दौरान गोराई रोड स्थित आकाशवाणी बस स्टॉप के पास एक बच्चे के रोने की आवाज सुनी। सिपाही ने तुरंत पुलिस कंट्रोल रूम को सूचना दी। एमएचबी पुलिस थाने के एक अधिकारी ने कहा कि एमएचबी पुलिस की निर्भया पथक टीम, जिसमें एक महिला पुलिस कांस्टेबल कमल मौले, एएसआई घारगे और ड्राइवर वालवी शामिल है, मौके पर पहुँचे। आकाशवाणी बस स्टॉप के पीछे फुटपाथ पर एक लावारिस नवजात बच्ची पड़ी थी। उसने गुलाबी रंग का टी शर्ट और डायपर पहना हुआ था और सफेद रंग के तौलिए में लिपटी हुई थी।
जो मेन कंट्रोल है उनका तो मैसेज आया था कि ऐसी कोई बच्ची वहाँ फेंकी गई है। एग्जैक्ट कितने घंटे पहले उसको फेंका गया है या उसको वहाँ रख के गया है, इसको तो पता नहीं है। लेकिन हमें वो मिलने के बाद हमने इमीडिएटली शताब्दी हॉस्पिटल जो है कांदिवली वेस्ट में, वहाँ उनको एक स्पेशल वार्ड में रखा है और चौबीस घंटे के लिए हमारे पुलिस स्टेशन के लेडीज़ कांस्टेबल मैंने उधर वहाँ अपॉइंट किया है।
आखिर कैसे कोई माँ इतनी निर्दयी हो सकती है? क्या इस बच्ची को लड़की होने की सजा मिली या बिन ब्याही माँ की बेटी होने की? पुलिस ने बच्चे को तुरंत अस्पताल में भर्ती कराया। बच्ची का इलाज किया गया। बच्ची अब बिल्कुल ठीक है। पुलिस मामले की जांच में लगी हुई है। Metro Mumbai के लिए संवाददाता धनुषधारी यादव के साथ निशा ठाकुर की रिपोर्ट।